Hi guys, welcome to my channel three angel. Three angel में आपका बहुत बहुत वेलकम है दोस्तों, जिन्होंने मुझे subscribe किया है, लाइक किया है और ढेर सारा कमेंट किया है, उसके लिए आपको तहे दिल से शुक्रिया दोस्तों। और साथ ही साथ जिन्होंने नया ज्वाइन किया है वो हमारे चैनल को लाइक करें, subscribe करें। यहाँ पर आज का नया टॉपिक है दोस्तों कि आपके भाग्य में क्या लिखा है। यहाँ पे दो स्टोन रखे हुए हैं, एक ग्रीन रंग का रखा है और एक वाइट रंग का स्टोन रखा है। देखते हैं कि आपके भाग्य में क्या लिखा हुआ है, क्योंकि भाग्य ऐसी चीज़ है कोई छीन नहीं सकता है दोस्तों। और भगवान उसकी भी मदद करते हैं जो बहुत भाग्यशाली होता है, कर्मठ होता है और हार्ड वर्किंग होता है। तो आज यही reading में देखेंगे कि आप कितने भाग्यशाली हैं। यहाँ पे दो स्टोन रखे हुए हैं दोस्तों, आप दिल से कोई भी ईश्वर का नाम लेके चुन लीजिए, फिर हम reading शुरू करेंगे। हाय गाइस, जो ग्रीन रंग का स्टोन चुने थे, देखते हैं आप में, आपके भाग्य में क्या लिखा हुआ है। पहला कार्ड अपने आप निकल के आया दोस्तों। यहाँ पे दिया गया है सेल्फ बर्थ, यानी आपके जो भाग्य में लिखा है कि आप अपने आप को जानेंगे, अपने आप को पहचानेंगे, अपने अस्तित्व को पहचानेंगे। आपका जो सेल्फ बर्थ है वो बहुत अच्छी तरह बाहर निकल के आएगा, यानी आप खुद को भी पहचानेंगे और सभी लोग आपको भी पहचानेंगे कि आपका सेल्फ बर्थ क्या है, आप क्या हैं, आप कौन हैं, क्या हैं। ये सब चीज़ें आपके भाग्य में चल के आ रही हैं। और साथ ही साथ सबसे बड़ी बात यह है कि आप खुद भी अपने सेल्फ रिस्पेक्ट को मानेंगे, सेल्फ रिस्पेक्ट करेंगे और जानेंगे कि मैं कौन हूँ, क्या हूँ। सबसे बड़ी खास बात ये आपके ज़िंदगी में आ रही है दोस्तों। यहाँ पे आपके भाग्य में ये लिखा है कि आपका परिवार आपका साथ देगा, आपके हर कामों में, हर चीज़ों में, सुख हो दुख हो, आपकी फैमिली आपके साथ रहेगी, कभी आपका साथ नहीं छोड़ेगी। यहाँ पे ये आपके भाग्य में आ रहा है, यानी जब भी आप अकेले रहेंगे या तन्हा रहेंगे या सुख में रहेंगे तो आपकी फैमिली जो है आपका साथ निभाने वाली है, आपको छोड़ने वाली नहीं है।
ये आपके भाग्य में लिखा हुआ है। यहाँ पे फर्स्ट स्टार्ट, यानी आपके जीवन में कोई नई शुरुआत होने वाली, आपके भाग्य में ये लिखा है कि कोई आपके साथ या तो नौकरी से संबंधित हो सकती है, या तो जॉब से संबंधित हो सकती है, या तो किसी हो सकता है आपका नया नया प्यार हो, नई नई दोस्ती हो, नई जॉब हो, यानी कुछ ऐसी नई शुरुआत आपके ज़िंदगी में, आपके भाग्य में लिखा हुआ है। यहाँ पे ये दिया गया है कि अगर आ, कोई स्टूडेंट है, अगर आप पढ़ने के लिए कहीं कुछ ऐसे स्रोत ढूंढ रहे हैं, या तो कॉलेज ढूंढ रहे हैं, या फिर कोई स्कूल ढूंढ रहे हैं, या पुस्तकें ढूंढ रहे हैं, तो यहाँ पे आपको बहुत ढेर सारा ज्ञान की बातें मिलने वाली हैं, ज्ञान के स्रोत मिलने वाले हैं। आपको कहने का मतलब आप हाई एजुकेशन भी कर सकते हैं, ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं और ज्ञान दे भी सकते हैं। इतना बड़ा आपके भाग्य में लिखा है कि आप एक ज्ञान के दाता हैं, ज्ञान भी दे सकते हैं और ले भी सकते हैं। यानी आप बहुत ही एक इंटेलिजेंट पर्सन हैं जो कि ज्ञान देते भी हैं और ज्ञान लेते भी हैं। यहाँ पे आपके जितने भी आपने ड्रीम देखे हैं, जितने आपने सपने देखे हैं, वो सब आपके, आप इतने भाग्यशाली हैं कि आपके सारे ड्रीम पूरे होने वाले हैं, सारे सपने पूरे होने वाले हैं आपके जीवन में। आप जो भी सपने देख रहे हैं या जॉब से संबंधित या और भी एजुकेशन से संबंधित, यानी जो भी आप पॉजिटिव सोच रहे हैं वो आपका पूरा होने वाला है। देखते हैं tarot कार्ड से आपके लिए क्या निकल कर आता है कि आपके भाग्य में क्या लिखा है। The magician, four of cups, king of rods. यहाँ पे इस कार्ड से देखकर ये लगता है दोस्तों कि आप, आपके भाग्य के निर्माता खुद हैं। यहाँ पे मजिशियन का कार्ड है, मेजर आरकाना का कार्ड है, यानी आप, आपके अंदर वो शक्ति है, वो चीज है, वो ज्ञान है, वो शक्तियां हैं जिससे आप कुछ भी कर सकते हैं। यानी आपके अंदर दूसरों को अट्रैक्ट करने की क्षमता है, दूसरों को ज्ञान देने की क्षमता है, दूसरों को सिखाने की क्षमता है। यानी आपके भाग्य में इतना अच्छा लिखा हुआ है कि आप जो चाहे वो कर सकते हैं, चाहे वो कोई भी क्षेत्र हो। आप उसमें पूरे परिपक्व हैं, पूरे इंटेलिजेंट हैं, आप दूसरों को भी सिखा सकते हैं, आपके ही हाथ में है हर चीज़ करना। इतने आप लकी पर्सन हैं, इतने आप भाग्यशाली पर्सन हैं।
फोर ऑफ कप्स बताता है कि कुछ लोग को रेजोनेट होगा दोस्तों कि आप अपने जो बहुत मेहनत कर रहे हैं, हार्ड वर्क कर रहे हैं, उसका फल आपको नहीं मिल रहा है। यानी बहुत हार्ड वर्किंग पर्सन है, बहुत ही फिलहाल आप किसी चीज़ को लेकर बहुत ही परेशान हैं, दुखी हैं। ये कार्ड के फिगर को देख लीजिए, ये लेडीज़ बहुत परेशान है, चिंतित है। तो आप हो सकता है कि आप को कुछ ऐसी समस्याएं हैं, कुछ ऐसी तकलीफें हैं, चाहे वो फैमिली से संबंधित हो, चाहे वो फाइनेंस से संबंधित हो, चाहे वो लव से संबंधित हो, कुछ भी ऐसी तकलीफ है जो आप समझते हैं और उसका आप काम कर रहे हैं लेकिन उसका फल नहीं मिल रहा है और डिवाइन आपको देने की कोशिश कर रही है लेकिन आप उस तरफ नहीं देख रहे हैं, आप बहुत चिंतित और परेशान हैं। तो यहाँ बताया जा रहा है कि आप चिंतित ना रहें, परेशान ना रहें, आप जो हार्ड वर्क कर रहे हैं उसका ईश्वर जो है, गॉड है, वो बहुत अच्छा और मीठा फल देने वाला है। इसके लिए आप बहुत ही लकी हैं। इस कार्ड से ये पता चलता है कि आप में जो शक्ति है, नियंत्रित करने की शक्ति है, आप में कोई फादर फिगर भी नज़र आता है, यानी आप सबका ध्यान रखते हैं, सबका केयर करते हैं, सबकी आवश्यकताओं को पूरा करते हैं और आप बहुत इंटेलिजेंट हैं, कोई भी काम करते हैं तो सोच समझ के करते हैं, ऐसे ही फालतू काम नहीं करते हैं आप। इस कार्ड से ये पता चलता है। और सबका देखभाल, सबकी आवश्यकताओं को पूरा करते हैं और सबको अपने इच्छा से नियंत्रित भी करते हैं। यहाँ पर देखते हैं और क्या आपके लिए आ रहा है आपके भाग्य में। ढेर सारे कार्ड निकल गए दोस्तों। यहाँ पे आया प्रोजेक्शन, चेंज, एक्सपीरियंस। यहाँ पे इस कार्ड से ये दिखाई दे रहा है दोस्तों कि आपके जीवन में कोई ऐसा प्यार आने वाला है जो आपके दुखों को समझेगा, आपके सुखों को समझेगा, यानी रिफ्लेक्शन, यानी आपका चेहरा दिखेगा उसमें। आप उसको कोई ऐसा नया दोस्त, मित्र, प्यार आएगा आपके लाइफ में। हो सकता है किसी की किसी की नई शादी हो, किसी किसी का नया लव हो, तो आपको ज़िंदगी में कोई नया प्यार आने वाला है, नया दोस्त आने वाला है, जिसमें आप अपनी परछाई देखेंगे, आप अपने अपना स्वरूप देखेंगे उसके अंदर और उसको आप बहुत ढेर सारा प्यार करेंगे। आपके जीवन में बहुत बहुत बड़ा चेंजेस आने वाले हैं, बहुत ही आपके जीवन में परिवर्तन आने वाला है, बदलाव आने वाला है। हो सकता है कि आप अगर अच्छे हो तो और भी अच्छे हो जाएँगे और बहुत अच्छे हैं तो उससे भी आप हाई लेवल के हो जाएँगे। यानी जो भी चेंजेज आ रहे हैं, बदलाव आ रहा है, परिवर्तन आ रहा है, वो बहुत ही पॉजिटिव वे में आ रहा है और आपका जीवन बहुत बहुत जल्दी बदलने वाला है। और वो भी उसमें खुशियाँ आने वाली हैं, ज्वाय आने वाला है और साथ ही साथ आपका जो जो भी समय है आपका परिवर्तित होने वाला है और आपका जीवन खुशियों से भरने वाला है। यहाँ इस कार्ड से ये पता चलता है कि आपको बहुत बहुत इस कार्ड से भी पता चलता है कि एक्सपीरियंस चेंज आने वाला है, एक्सपीरियंस होने वाला है। यानी आपके जीवन में एक्सपीरियंस से ही आपका जीवन परिवर्तित होने वाला है। आप अपने जीवन से इतना अनुभव प्राप्त करेंगे, इतने ज्ञान प्राप्त करेंगे कि आप खुद ही बदल जाएँगे और आपका जो लाइफ है बहुत ही सक्सेस और सफलता से भरता चला जाएगा और आपका जीवन बहुत खुशियों से भर जाएगा, चेंज हो जाएगा, चाहे वो आर्थिक हो, चाहे वो लव लाइफ हो और चाहे वो कोई भी चीज़ हो। आपके लिए अबंडेंस ही अबंडेंस आना आ रहा है, एक्सपीरियंस आ रहा है, चेंज आ रहा है, सुख समृद्धि आ रहा है आपके भाग्य में। अब एक इंसान को इससे ज़्यादा क्या चाहिए दोस्तों? यहाँ पर इस, इससे ज़्यादा आपको क्या चाहिए? आपके जीवन में सारी खुशियाँ आ रही हैं, सेल्फ वर्थ आ रहा है, नया प्यार आ रहा है, चेंज आ रहा है, एक्सपीरियंस आ रहा है, तो आपका भा, आपका भाग्य जो है आपका बहुत बहुत साथ देने वाला है इस समय। अगर ये फाइल आपको अच्छा लगता है तो लाइक करिए, subscribe करिए, कमेंट भी लिखिए। Thank you. Hi guys, जिन्होंने वाइट रंग का स्टोन चुना था, देखते हैं कि आपके लिए कौन से आपके जीवन में, आपके भाग्य में क्या लिखा हुआ है, भाग्य में आपको क्या मिलने वाला है, भाग्य आपको क्या देने वाला है। क्रिएटर वंडर, रिलैक्स, ग्रेटिट्यूड, शांति रखो। यानी आपके जीवन में आपका भाग्य आपको एक रचनात्मक वंडर दे रहा है, रचनात्मक कार्य दे रहा है। इस कार्ड से ये पता चलता है कि आप बहुत क्रिएटर पर्सन है, बहुत ही क्रिएटिव पर्सन है, बहुत ही आप रचनात्मक कार्य करते हैं। हो सकता है आप यूट्यूबर हो, हो सकता है कि आप कोई ऐसे कलाकार हो, हो सकता है कि पेंटिंग करते हो, पोएट हो, Tarot रीडर हो, पाम लीडर हो, यानी आप ऐसे क्रिएटिव क्षेत्र में हैं जो आप हमेशा हाई लेवल पे रहेंगे। आपके भाग्य में ये लिखा हुआ है कि आप रचनात्मक कार्यों में एकदम एक्सीलेंट रूप में रहेंगे और ऊँचे पद पर रहेंगे, जहाँ भी रहेंगे।
यहाँ पे ये दिखाया जा रहा है कि आप थोड़ा सा अगर आप थक गए हैं, हार गए हैं, या तो आपको थोड़ा सा आम, काम का बोझ लग रहा है, वर्डन लग रहा है, तो थोड़ा रिलैक्स कर लें, अपने जीवन को थोड़ा आराम दें, थोड़ा सा अपने शरीर को रिलैक्स दें, तो आप और भी हेल्दी हो जाएंगे और भी स्वस्थ हो जाएंगे। यानी अगर आप को ईश्वर ने इतना ज़्यादा दिया है, धन दिया है, दौलत दिया है, आपको इतना अच्छा क्रिएटर पर्सन बनाया है, तो आपको ग्रेटिट्यूड होना चाहिए, आपको ईश्वर को धन्यवाद देना चाहिए, आभार प्रकट करना चाहिए कि ईश्वर ने मेरा इतना अच्छा भाग्य दिया है कि मेरे पास सब कुछ है, धन दौलत सुख समृद्धि सब है। ग्रेटिट्यूड होना चाहिए ईश्वर के प्रति, गॉड के प्रति। आप जिस भगवान को मानते हैं उसके प्रति आपको ग्रेटिट्यूड होना चाहिए। यहाँ पे बोला जा रहा है कि आप थोड़ा पीस रखो, अपने अंदर पीस रखो, शांति रखो, तो आपके जितने भी कार्य हैं वो बनते जाएंगे। इसमें कोई दो राय नहीं है कि आप बहुत ही लकी पर्सन हैं, बहुत ही भाग्यशाली पर्सन हैं। यहाँ पे थोड़ा सा बोला जा रहा है आप धैर्य रखो, शांति रखो, तो आपके जो बिगड़ते हुए काम भी हैं वो बनते हुए चले जाएंगे। और आप जब भी रहेंगे आप बहुत ऊंचे पद पर रहेंगे रचनात्मक कार्य में। बहुत ही आप भाग्यशाली हैं। देखते हैं कि tarot कार्ड से आपके लिए क्या निकल के आ रहा है। Eight of Pentacles, Two of Rods, Three of Swords. दोस्तों यहाँ पे आपके भाग्य में ये दिया गया है कि आपको बहुत मेहनत करना पड़ेगा, जो भी मिलेगा आपके हार्ड वर्क से मिलेगा, मेहनत से मिलेगा, और आप मेहनत से, हार्ड वर्क से ही आप आगे जाएंगे। आप अपने कर्मों से, अच्छे कर्मों से, हार्ड वर्क से ही आप बहुत ऊंचे लेवल तक जाएंगे। आप बहुत आने वाले इन फ्यूचर बहुत बहुत सक्सेस और सफल होंगे। आपका भाग्य बहुत अच्छा है दोस्तों। ये जो भी सेकंड फाइल चुने थे, आप अपने हार्ड वर्क से, मेहनत से, अपने अच्छे कर्मों से, अपने भाग्य से बहुत ऊंचे लेवल तक जाएंगे, बहुत हाई लेवल तक जाएंगे, जिसमें आपका हार्ड वर्क जो है बहुत ही मायने रखता है और आप बहुत ही मेहनती व्यक्ति हैं, बहुत ही परिश्रमी व्यक्ति हैं, जिसके कारण आप बहुत बहुत ज़्यादा पैसा कमाने वाले हैं और बहुत रिच होने वाले हैं आने वाले इन फ्यूचर में। यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है कि अगर आप विदेश जाना चाहते हैं, शिफ्ट होना चाहते हैं, या तो उच्च शिक्षा के प्राप्ति के लिए अगर विदेश जाना चाहते हैं तो आप जा सकते हैं। आप किसका इंतज़ार कर रहे हैं? आपके भाग्य में ये लिखा है कि आप विदेश जाकर उच्च शिक्षा प्राप्त करेंगे, कोई नौकरी करेंगे, या फिर आप घूमने के पर्पज़ से ही विदेश यात्रा पर जा सकते हैं। ये भाग्य लिखा है आप में। यहाँ पे इस कार्ड से ये दिखाई दे रहा है कि आपके लव लाइफ में कोई ऐसा थर्ड पर्सन है जो आपको बहुत ही परेशान कर रहा है, चारों तरफ़ से आपके सीने में, दिल में छुरा भोंक रहा है और आप बहुत मेंटली और हार्डली बहुत ही बहुत ही ज़्यादा परेशान है। यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है कि आपकी लव लाइफ जो है बिल्कुल अच्छी नहीं चल रही है आपके भाग्य में और लव लाइफ में आप बहुत ही तकलीफ़ में हैं, परेशानी में हैं, आपका दिल बहुत टूटा हुआ है, रूठा हुआ है, जिसके कारण आप बहुत बहुत पेन में हैं यहाँ पर। तो आपकी लव लाइफ आपके भाग्य में उतनी अच्छी नहीं लिखी है। हो सकता है कि फैमिली इशू हो सकता है कि थर्ड पार्टी सिचुएशन है, हो सकता है कि आपका किसी और से अफेयर चल रहा हो हो सकता है कि आपकी, आपके कामों में कोई थर्ड पार्टी ऐसा जो आपको परेशान कर रहा है, यानी थर्ड पार्टी कोई भी हो सकता है दोस्तों जो आपको बहुत परेशान कर रहा है, बहुत तंग कर रहा है, ये लिखा है आपके भाग्य में। देखते हैं कि ओरिकल कार्ड से आपके जीवन में क्या आ रहा है। इस कार्ड से ये पता चलता है दोस्तों कि आप बहुत ही एक आध्यात्मिक पर्सन है, आप बहुत ही आपके अंदर ईश्वर की शक्ति है। आप जो भी काम करते हैं ईश्वर का नाम लेकर, गॉड का नाम लेकर करते हैं, जो भी काम शुरू करते हैं भगवान का नाम लेकर करते हैं, याद करते हैं उनको और ग्रेटिट्यूड करते हैं कि हे ईश्वर, आपने मुझे इतनी बड़ी शक्ति दी, इतनी बड़ा, इतनी बड़ी मुझे क्षमता दी है कि मैं इतना अच्छा काम कर लेता हूँ, मैं इतना अच्छा हूँ। और आप में स्पिरिचुअल अवेकिंग भी हो रहा है, आप एक आध्यात्मिक पर्सन है, आप बहुत नेक दिल, बहुत अच्छे इंसान हैं। आपके भाग्य में ये लिखा है दोस्तों, इस कार्ड से ये पता चलता है कि आपका पास तो सुख समृद्धि बहुत ज़्यादा है, लेकिन आप ना खर्च नहीं करना चाहते हैं, उसको छुपा के रखते हैं। आपके भाग्य में ये लिखा हुआ है कि आप बहुत ही यहाँ पे कंजूस हैं, कोई भी चीज़ आप खर्चा नहीं करना चाहते हैं, केवल चाहे पैसा हो, चाहे कपड़े हो, चाहे कोई भी ऐसी वस्तु है, उसको छुपा के रखते हैं, दबा के रखते हैं, खुले दिल से नहीं आप काम करते हैं। तो इस कार्ड से बोला जा रहा है कि आप थोड़ा सा कंजूसीपन छोड़िए और दिल खोल कर जीवन जिए और प्रेजेंट में जिए। यहाँ पर दिया जा रहा है आपको सोर्सेज, आपके पास सोर्सेज बहुत हैं दोस्तों। यहाँ पे अब बहुत बहुत भाग्यशाली पर्सन है कि ईश्वर ने आपको बहुत सारे सोर्सेज दिए हैं, स्रोत दिए हैं, जरिया दिए हैं काम करने के लिए, जॉब दिए हैं, व्यवसाय दिए होंगे। हो सकता है कोई कोई बहुत बड़े क्रिएटर हों, बहुत बड़े निर्माता हों, बहुत बड़े एक्टर हों, यानी ईश्वर ने आपको बहुत ही ज़्यादा सोर्सेज दिए हैं। उन सोर्सेज से आप बहुत बहुत ज़्यादा पैसा कमाते हैं। आपके पास बहुत ही सुख समृद्धि है, धन दौलत है और आपके भाग्य में ये लिखा है कि आप कई स्रोतों से, कई सोर्सों से आप पैसा कमाएंगे, धन कमाएंगे और आप एक बहुत बहुत सुख समृद्धि वाले पर्सन, बहुत रिच पर्सन बनने वाले हैं या होंगे भी दोस्तों। यहाँ पे इस कार्ड से ये पता चलता है, क्योंकि धन दौलत, सुख समृद्धि और जो पैसा बहुत अधिक होता है तो लोग बहुत कंजूस होते हैं। यहाँ पे इस कार्ड से ये भी पता चल रहा है। और आप कंजूस मत बनिए, बल्कि अपना जो पैसा है दान धर्म कर्म में लगाइए, क्योंकि ये स्पिरिचुअल अवेकिंग का कार्ड है। तो आप एक बहुत ही नेक दिल पर्सन हैं, तो आप चैरिटी भी कर सकते हैं, कुछ दान भी कर सकते हैं, गरीबों की मदद भी कर सकते हैं। इतना अच्छा आपका भाग्य भगवान ने दिया है। अगर आप ये फाइल आपको रेजोनेट करते हो तो लाइक करिए, subscribe करिए। और साथ ही साथ मैं आपसे एक बात बोलना चाहती हूँ, किसी को भी Tarot reading दिखानी है, हस्तरेखा दिखाना है तो आप मेरे टीम से कांटेक्ट कर सकते हैं। नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप मेरे टीम से कांटेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। Thank you, thank you so much everyone.